दुरुग की गुजराती धर्म शाला में जिला इस्तरिय निशुल का आयुष स्वास्त शिविर का आयोजन किया गया जिसमें करीब 1500 से अधिक लोगों ने पहुच शिविर का लाब उठाया चलिए अधिकारी के मार्ग दर्शन में एक दिवसी जिला इस्तरि निशुल का आयुष्ट स्वास्त श्विर स्वास्त मेले का आयुजन दूर्ग के गुजराती धर्म शाला में किया गया जिसमें आयुरवेद हुमयोपैथि एबं यूनानी चिकिस्ता पधधियों के चिकिस्कों द्वारा निशुल के चिकिस्ता एबं ओषधी का भी वितरन किया गया। चिकित्सा पद्धती का भी प्रदर्शन किया गया तथा धान ये पानक का भी वित्रण किया गया वहीं इस अवसर पर मुख्य अतिती विधायक अरुण वोरा की अध्यक्सता में महाप और नीरज बाकलीवाल और विशेश अतिती प्रतीमा चंद्राकर आर एन वर्मा पास्त मेले में मंच संचालन डॉक्टर नम्रता यादाव और डॉक्टर रामसरूप मरकाम अधिकारी द्वारा किया गया यह हमारा जिलाइस्तरी एक दिस्वाइश स्वास्थिविर है यह संचलनान के निरदेशन पर यह आयूजित किया गया है क्लेक्टर मोहदा इसके सं रक्षक हैं और प्रतिवर्स यह जिले में एक जिलाइस्तरी निस्विर आयुजित किया जाता है और अभी तक हम लोग 1144 पीशेंट देखे जा चुके हैं और जिसमें 110 जो हैना ब्लड टेस्ट और नेत परिक्षण का भी है यह अलग-अलग बोलें तो यूनानी में 132 होम् अपनी कम हो गई है तो संभव कि हमारे पास अभी लगवाल लगवा एक जिल घंटे का समय है तो हम लोग कम से काम 200 पेशेंट तो इस बीच में और आने की समभव न मानते हैं अपनी जो है एक आयोवेट मेडिसिन जो होती है उसको पेशेंट के सिर पे बून-बून करके टपकाया जाता है या अनीद्रा हो गए शिरो रोग हो गए शिरो शूल हो गए माईग्रेन का प्रॉबलम है जिनको जितने भी जिर्ण शिरो रोग होते हैं उन सब में ये अच्छा रिजल्ट मिलता है इसमें 70 से 80 परसेंट इसका फायदा मिलता है इस पद्यदी का और साथ में फिर मौकी कुरूग से भी इनको और शिरो शिरो रोग है और जैसे कफरोग वातरोग पितरोग जैसे ये पिपली आप देख रहे हैं ये पाउधा पिपली ये अच्छा कारिय करता है हम आयरवेद में जो त्रिकटू चूरुन बनता है उसमें सौट पिपली और काली मीरच ये तीनों रहते तो उसमें प्रमुग द्रव्या पिपली का भी होता है बाकी ये जो ब्राम्मी है और ये इधर चंदन है सर पगंधा विशेश अलग-अलग हमें सभी का उपयोग होता है और इस प्रकार से बहुत सारे जो अवशदी है ऐसा कहा गया जगत तेइव वर वन औशचत अने कोई बैसा वन पत इस जानना चाहिए उस पोदे को जा इसके लिए उपयोग तो करती है इसी प्रकार से हम इसी लोगों इस बनाशेदियों का उपयोग अगर अच्छे से करेंगे तो बीमारियों से जरूर दूर रहेंगे और अपने स्वास्ते का रक्षन करेंगे। Grand Asian News के लिए दूर्ग से नसीम फारुकी